जरेश्ट संस्कारों के आधार पर भविश्य संसार बनाने वाले धारणा स्वरूप धवां अभीके श्रेश्ट संसकारों से ये भविश्य संस्कार बनेगा एक राज्य, एक धर्म के संसार, संसकार ही, बविश्य संसार का पाउंडेशन है, स्वराज्य का धर्मवा धर्णा है बन, संबंद संपर्क बेश, जब प्रकार की पविकरता संकल्प वा सवक्नवात्र भी पविप्वता, अरथा दूसरा धर्मन हो, जह पविप्वता है वहाँ, पविप्पता अरथा व्यार्था वा विकल्प का नामनिशान नहीं रहता उन्हें ही धारणा स्विरूर कहा चाता है मैं आत्म, मन, वचन, कर्म, संबंध, संपर्ग, पवित्रता का अनुभव अनुभव कर रहे हैं, मन में कोई और संकल्प नहीं पवित्रता के संकल्प निकाल देना है मन में जोथी और पवित्र संकल्प है देह, देह के संबंधी, देह के दुनिया, जोभी संकल्प है सब निकाल दे मन, स्वच्छ, मिर्मल, पवित्र, पवित्रता कानु भव और इसले वचन में, पवित्र वचन, पवित्र गोल और इसले कर्म में, पवित्रता कानु भव, पवित्र कर्म, संबंध संपर्क में संकल्प मात्र भी वो पवित्रता नहीं वो अपना मात्र भी कोई दूसरा धर्म नहीं वो या पवित्रता नहीं मन बुद्धी संस्कार पवित्रता से भरपूर अनुभाव कर रही है नय आत्म पवित्रा आत्म मन पवित्र संकल्पों से भरा हुआ कोई अपवित्रता नहीं, बुद्धी, पवित्र बुद्धी, पावन बुद्धी, संस्कार, पवित्र संस्कार, मैं आत्म, तुम्पोन पवित्रता कानुपो, कोई अपवित्रता नहीं, कोई वियर्था नहीं, कोई विकल्प नहीं, नाम निशान नहीं, मैं आत्म पवित्रता एक राज्य अनुभव कर रहे हैं स्वयम का स्वयम पर राज्य एक धर्म मन्ने पवित्रता का धर्म एक राज्य एक धर्म के संस्कार यही भविश्य संसार का पॉंडेशन है शुष्ट संस्कारों से है भविश्य संसार बन जहान मैं आत्मा, स्वराच्यातिकारी आत्मा, स्वयम का राज, अच्यका धर्म, वो धारणा है, मन वच्छन कर्म, संबंध संपर्ग में साथकार की पवित्रता, संकल्प मात्र, स्वप्न मात्व भी वो पवित्रता निया मैं आत्मा, धारणा स्वरूब आत्मा, पवित्रता की धारण, श्रेष्ट संसकारों की आधार पर भविश्य तंसार मनाने वाली मैं धारणा स्वरूब आत्मा, ओम शंति